नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया की बात। मैं अभिसार शर्मा आप सबको साल 2023 की हार्दिक मुबारकबाद। कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज हम तीन मुद्दों की चर्चा करने जा रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, क्या Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा से हिल गए हैं अमित शाह? मुद्दा नंबर दो, Haldwani और दिल्ली के Kanjhawala में जो वारदात हुई है उसको लेकर मीडिया का शर्मनाक किरदार। और मुद्दा नंबर तीन, Supreme Court ने नोटबंदी और नफरती बयानों को लेकर सरकार को क्लीन चिट दे दी है, मगर क्या यह सही है? इनकी चर्चा होगी। दोस्तों, हम शुरुआत करने जा रहे हैं Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा को संत समाज का जो आशीर्वाद मिला है। मैं आपको बतलाना चाहूंगा, अयोध्या के जो महंत हैं, अयोध्या के राम मंदिर के महंत सत्येंद्र दास ने भारत जोड़ो यात्रा को समय की मांग बताया है। अब उसका असर यह हुआ है कि अमित शाह ने त्रिपुरा में यह ऐलान कर दिया कि एक जनवरी को राम मंदिर के किपाट, कपाट खोलेंगे, और उसी बयान में उन्होंने Rahul Gandhi का जिक्र कर दिया। याद कीजिए, उनकी बहन Priyanka Gandhi Vadra ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किस तरह से कहा था कि मेरे भाई को अडानी अंबानी नहीं खरीद सकते। तो इस मुद्दे का क्या है पंच, शुरुआत हम करना चाहेंगे भाषा के साथ।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि ऐसा लग रहा है कि देश के गृह मंत्री अमित शाह को भारत जोड़ो यात्रा से बहुत तगड़ी मिर्ची लगी है। जी हाँ, जिस तरह की बौखलाहट, जिस तरह का पूरा बयान है, उसने साबित किया है कि भारत जोड़ो यात्रा असर डाल रही है। और जिस तरह से उन्हें लग रहा था कि अयोध्या के सारे सारे संत बस उन्हीं की झोली में बैठे हुए हैं, वहां पर तगड़ी दरार दिखाई दे रही है। अभिसार, क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे का जो पंच है भाषा, वो कहीं ना कहीं आपसे भी जुड़ा हुआ है। क्या संत समाज को यह आभास होने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति है, खासकर हिंदुत्व पर जो उनका जोर है, वो सिर्फ वोटों की राजनीति तक सिमटा हुआ है? क्या वो समझने लगे हैं कि BJP और उनकी सहयोगी संस्थाएं जो हैं वो नफरत की राजनीति करते हैं? क्योंकि ये ना भूलें, उमा भारती ने भी कहा है कि भगवान राम और हनुमान पर किसी का कॉपीराइट नहीं है, तो अमित शाह का बौखलाना लाजमी है। इस मुद्दे पर आपका क्या है पंच, उर्मिलेश जी बताएं।
अभिसार, मैं समझता हूं कि अमित शाह जी ने आप जो बयान त्रिपुरा जाकर दिया है उसमें सूचना तो है ही है, साथ में विपक्ष के लिए एक चुनौती भी है, क्योंकि ऑलमोस्ट ये बिल्कुल साफ हो चुका है उनके बयान से कि भारतीय जनता पार्टी आरएसएस दोनों मिलके जो 2024 का चुनाव लड़ेंगे इस देश में, वो राम मंदिर खोलने के नाम पर लड़ेंगे। पहले राम मंदिर पर लड़ते थे, अब कहेंगे कि देखिए हमने तो बना दिया। ये मुद्दा बिल्कुल साफ हो गया है।
शुक्रिया उर्मिलेश जी। और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि साल 2024 के चुनावों से पहले मीडिया पर क्या कुछ दिखाई देने वाला है। मुझे नहीं लगता है भगवान राम कहीं दिखाई देंगे, मगर उनसे ज्यादा महिमा मंडन प्रधानमंत्री Narendra Modi का होने वाला है। और ऐसे मुझे वाकई दया आती है विपक्ष पर कि जब वो दिखेंगे ही नहीं तो अपनी बात कैसे कहेंगे। वैसे एक छोटी सी शैतानी मैं करना चाहूंगा, क्योंकि भाषा ने अपने पंच में मिर्ची की बात कही। वो एक गोविंदा का कौन सा गाना था, तुझको मिर्ची लगी तो, खैर एनीवेज वो एक अलग मुद्दा है। आ, भाषा, मुझे एक बात बताइए, राम को भारतीय जनता पार्टी अपने राजनीतिक वजूद का अभिन्न अंग मानती है, मगर आप राम मंदिर के कपाट खुलने का ऐलान किस अंदाज में करते हैं? उसी पंक्ति में आप Rahul Gandhi को ताना दे रहे होते हैं और उसी पंक्ति में कहते हैं कि हम एक जनवरी को ऐसा करने वाले हैं, टिकट बुक करा लीजिए। यह जीता जागता प्रमाण है कि भारतीय जनता पार्टी को आस्था से कोई लेना देना नहीं है। मुद्दा सिर्फ यह है कि मुझे राम के नाम पर वोट लेना है और उसी के चलते आपने ऐलान किया। आपने भगवान राम को राहुल के साथ जोड़ दिया है, कितनी शर्म की बात है।
सीधे नहीं, सीधे सीधे जोड़ा ही नहीं है। इन्होंने ये बताया, क्योंकि हमें और आपको और दर्शक भी याद रखेंगे कि उन्होंने कहा जो राम को लाए हैं आप उन्हें लेकर आइए।
हम्म। हम्म।
गुजरात में चुनाव में भी यही नारा लग रहा था, बाकी हर जगह।
हम्म।
यानी अब राम को पृथ्वी पे लाने वाली भाजपा हो गई है। और अमित शाह जी अब सोच रहे हैं कि 2024 में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाने वाले अब राम मंदिर का पूरा का पूरा हिसाब होगा। तो मुझे लगता है अब वो शर्म हया या आंखों का पर्दा भी खत्म हो गया है और बौखलाहट इतनी तगड़ी है कि उन्होंने सीधे सीधे संदेश दिया कि भाई तुम कौन हो, तुम कैसे चले गए राहुल जी की यात्रा का सपोर्ट करने के लिए, हमने खोला है।
हम्म। हम्म।
और यहां तक बोल गए कि भाई अब देखिए जो हम बात करते हैं जुडिशरी की और बाकी चीजों की, वो भी इन्होंने हटा दिया कि भाई आपने फंसाया था, हमने निकाल दिया।
हम्म। हम्म।
मानो कि ऐसा लग रहा है अमित शाह जी परोक्ष रूप से ये कहना चाह रहे हैं कि जजमेंट जो Supreme Court का अयोध्या पर आया है वो दरअसल उन्होंने ही लिखवाया है।
हम्म।
पूरा का पूरा भाषण आप देखिए तो बहुत साफ।
और आप जानते हैं भाषा, मैं, मैं एक सेकंड आपको रोक रहा हूं।
जी
उमा भारती को भी कहीं ना कहीं उस बात को लेकर शर्म आ गई। वो उमा भारती जो 6 दिसंबर को वहां मौजूद थी, उन्होंने कहा भाई भगवान राम और हनुमान पर किसी का कॉपीराइट नहीं है।
जी, और
अमित शाह उनके बयान को तो सुने।
और सीधे सीधे देखिए जिस तरह से महंत आए हैं, मैं कह रही हूँ कि कम से कम उसको आप अंडर प्रोफाइल रहने देते, लेकिन अंदर अंदर उनको लगा कि ये सारे लोग जो हमारे पास हैं, क्योंकि हम तो राम के इकलौते रखवाले हैं, वो लोग भी उछल के अगर उधर जा रहे हैं, इतना जरा सा भी एक दो बयान पर इतनी बौखलाहट, यानी उन्हें लग रहा है कि कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में जो घुसी है या जो राहुल की यात्रा के पक्ष में थोड़े बहुत, मैं कह रही हूं अभी तो बहुत बड़ा सपोर्ट भी नहीं है अमित शाह जी।
हाँ। हम्म। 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 ठीक है। नहीं है। हम उसकी चर्चा करेंगे भाषा।
जी।
उर्मिलेश जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं, चाहे चंपक राय का ये बयान हो, वो भी अयोध्या से जुड़े हुए हैं, सत्येंद्र दास का ये बयान हो, अयोध्या से जुड़े हुए हैं, उनका ये बयान, वो चाहते तो उस पर कोई टिप्पणी नहीं करते। मैं आपसे समझना चाहता हूं, क्या संत समाज के अंदर कोई कुछ अन, कुछ ये आंतरिक राजनीति है, कुछ कश्मकश चल रही है, ये वजह क्या देखते हैं आप इसकी, क्यों हो रहा है ऐसा?
बहुत अच्छा सवाल है <clears throat> और दरअसल इस पर बहुत कन्फ्यूज़न भी लोगों के बीच है। लेकिन आ, मैं चूँकि लंबे समय से इस पूरे प्रसंग को कवर भी किया, देखा भी, समझा भी, थोड़ा बहुत कोशिश की।
हम्म
देखिए, ये बात सही है कि जो आ, आ, धार्मिक लोग हैं उनमें एक विभाजन तो है, एक बहुत छोटा सेक्शन ऐसा है जो Congress के साथ रहा है, अभी भी है।
हम्म
एक शंकराचार्य जी चले गए दुनिया से, वो बहुत
वो बहुत तगड़े Congress
Congress
कांग्रेसी थे।
समर्थक थे।
से, हाँ।
कुछ और लोग हैं जो कांग्रेसी हैं, लेकिन जिन लोगों का नाम अभी आया है, जिनका आप नाम ले रहे हैं, जो अयोध्या में बैठते हैं, ये सारे के सारे लोग हार्डकोर आरएसएस हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो फिर ये क्यों बयान ऐसा दे रहे हैं?
और और यही नहीं, मैं एक सेकंड, यही नहीं उर्मिलेश जी, हम ये ना भूलें कि Rahul Gandhi की पूरी राजनीति आरएसएस पर निशाना साधने की रही है और बावजूद इसके अगर ये बयानात आ रहे हैं तो बहुत कुछ हो रहा है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो अब अब सवाल इस बात का है कि ये हार्डकोर जो बिल्कुल आरएसएस के लोग हैं, वो क्यों ऐसा बयान दे रहे हैं? दरअसल आरएसएस को समझने की ज़रूरत है। आरएसएस ऐसी तमाम पार्टियों के प्रति जो मध्य मार्गी पार्टियां हैं या जो एक विचारधारा के स्तर पर जो वैसिलेटिंग हैं, जो ढुलमुल हैं धार्मिक इश्यूज पर, तो इन पार्टियों के प्रति आरएसएस की पहले से ये योजना रही है कि इनको जितना संभव हो सके उनको लचीलापन उनका देखते हुए अप्रोप्रिएट किया जा सके।
हम्म
उनको हमेशा ये रहता है कि भाई ये भी तो सत्ता में आ सकते हैं कभी, तो इनको नाराज मत करो, इनको खुश रखो।
हम्म
और ये जो लोग हैं इनके अंदर अपने ढंग के हिंदुत्ववादी पैदा करो या अपने समर्थक पैदा करो, अपने इनके बीच में हम हम डायलॉग कर सकें। वो ये नहीं चाहते कि इनको हम दुश्मन खेमे में डाल दें।
हाँ। हम्म
दुश्मन वो बहुत कम लोगों को मानते हैं, और जिन लोगों को वो दुश्मन मानते हैं, वास्तविक दुश्मन,
हम्म।
लेकिन
और और देखा जाए
वो
लेकिन यहाँ
और देखा जाए उर्मिलेश जी,
वो बहुत,
नहीं नहीं।
ये जो दुश्मन वाली सोच है ना, ये प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह के वजूद में सत्ता में आने के बाद हुआ है। नहीं तो इस तरह की घोर जिसे दुश्मनी हम कहते हैं राजनीति में, ये पहले कभी नहीं देखी गई है।
देखिए आरएसएस ने एक बार नहीं, BJP के भी कई नेताओं ने हमेशा ये कहा है, और जब भी आप उनकी थ्योरेटिकल बात सुनेंगे वो कहते हैं कि इस देश में सभी उनके हैं।
हम्म हम्म
मोहन भागवत ने कहा कि ये इस देश में जो भी रहता है सब हिंदू है।
हम्म
उन्होंने बार बार वो ये कहते हैं, उनकी डॉक्यूमेंट्स उनके जो हैं उसमें भी एक एक सेकंड,
लेकिन लेकिन हाँ।
हाँ।
अपने डॉक्यूमेंट्स में भी वो कहते हैं कि इस देश में उनके दुश्मन दो ही तीन लोग हैं, दो ही तीन तरह के लोग, एक तो कम्युनिस्ट हैं, दूसरे मुसलमान हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म।
इसके अलावा जितने लोग हैं वो सबको अपने साथ अप्रोप्रिएट करने के लिए तैयार हैं, अपना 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 दामन देने
ठीक है। भाषा।
नहीं नहीं, लेकिन देखिए एक बात मुझे जो बहुत अहम लगती है, मैं उर्मिलेश जी से यहाँ इसलिए डिफर कर रही हूँ कि आप देखिए कि Rahul Gandhi पहले वाले कांग्रेसी नेता जैसे नहीं हैं।
को तैयार हैं।
हम्म।
यहाँ पर कांग्रेसी नेता में Rahul Gandhi में फर्क ये है पहले की तुलना में, वह पहले ऐसे नेता हैं जो सीधे सीधे आरएसएस पर और आरएसएस के बैनर के तहत जो हिंदुत्व की पूरी राजनीति चल रही है, नफरत की राजनीति चल रही है, उसको हर अपनी मीटिंग में, हर जगह, संसद के अंदर, संसद के बाहर बोलते रहे।
हम्म। नहीं नहीं, मगर भाषा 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 भाषा, नहीं, भाषा कहीं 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 आरएसएस आरएसएस ये भी, ये संत समाज ये भी तो देख रहा है कि Rahul Gandhi वो शख्स है जो शिव के प्रति अपनी आस्था में विश्वास जतलाने में पीछे नहीं हटते हैं, बार बार खुद को शिव भक्त भी बतलाते हैं।
इसलिए ये बयान आना, मैं कह रही हूं, इसलिए ये बयान आना। जी
तो अगर आप ये कह रहे हैं कि Rahul Gandhi बाकी Congress, बाकी कांग्रेसियों की तरह नहीं है, मगर वो घोर वामपंथी भी नहीं है, वो वैसे भी व्यक्ति नहीं है जो नास्तिक हैं, वो अपने आप को ईश्वर में आस्था जतलाने वाले व्यक्ति के तौर भी पेश करते हैं।
जी। नहीं नहीं, वो सब मैं, मैं इसीलिए कह रही हूं कि ये जो पूरा का पूरा दांव अभी चला गया है अयोध्या से, इसका बहुत सिग्निफिकेंस है, इसकी बहुत अहमियत है।
हम्म हम्म
इससे ये भी लगता है कि आरएसएस या यूं कहिए कि ये जो संत समाज जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, उसके अंदर भी Congress की नीति को लेकर दो राय है, या ये लग रहा है कि इससे डायलॉग करना जरूरी है, क्योंकि जनता के बीच जो सपोर्ट है और भाजपा में अमित शाह और मोदी का जो जिस तरह का वर्चस्व है, जहां बाकी लोगों को कोई स्पेस नहीं मिल रहा, उमा भारती उसकी एक जीती जागती उदाहरण है।
हम्म।
इससे पहले लाल कृष्ण आडवाणी और तमाम लोग देख चुके हैं।
उर्मिलेश जी, जो बात यहाँ भाषा ने कही है, भाषा ने कही है, क्या आरएसएस प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह की राजनीति से कहीं ना कहीं असहज दिखाई दे रही है, या संत समाज असहज दिखाई दे रहा है जहां बाकियों के वजूद का सफाया कर दिया जाता है? क्योंकि देखिए, उस तरह का सत्ता संघर्ष हम उत्तर प्रदेश में भी देख रहे थे, Gujarat lobby versus UP lobby, और गुजरात लॉबी को हाशिए पर रखने की पूरी कोशिश मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने की है। तो कहने का अर्थ है कि अगर ये संत समाज की तरफ से ये बात आ रही है तो क्या ये एक हल्का सा बगावत तो नहीं कहूंगा मैं, एक हल्का सा विरोध है उस गुजरात लॉबी या प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह की जो शख्सियत है उसके खिलाफ?
लेकिन अभिसार, फैसला कौन करता है? ये जो गुब्बारे फूटते हैं या सुगबुगी निकलती है, इसका क्या अर्थ है?
हम्म
इसका एक ही अर्थ है कि फैसला नागपुर से होता है। कौन मेन स्ट्रीम है, कौन मेन स्ट्रीम नहीं है, कौन हाशिए पर रहेगा, कौन नहीं। संजय जोशी से ज्यादा बड़ी ताकत उमा भारती की है?
हम्म
बिल्कुल नहीं है। उमा भारती का जितना इस्तेमाल आरएसएस को करना था कर लिया।
हम्म
संजय जोशी तो बहुत ताकतवर आदमी थे। क्यों? क्योंकि आरएसएस से निकले हुए आरएसएस के प्रिय थे।
हम्म।
लेकिन संजय जोशी को दूध में पड़ी मक्खी की तरह Narendra Modi और अमित शाह ने बाहर किया
नहीं नहीं, वो संजय जोशी सिर्फ़ दूध में नहीं पड़े हुए थे, वो एक वीडियो में भी पड़े हुए थे।
वीडियो में।
वीडियो में भी थे हाँ।
हाँ।
लेकिन लेकिन कहा तो यह भी जाता है कि वो वीडियो भी बनाया हुआ था।
हम्म हम्म
तो मेरा ये कहना है कि ये फैसला आरएसएस करता है और आज की तारीख में आरएसएस का फैसला Narendra Modi और अमित शाह के साथ है।
हम्म। चलिए, अब इस बहस को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। Rahul Gandhi की सबसे बड़ी चुनौती यहाँ पर यह है कि चलिए उन्हें प्रतिक्रिया मिल रही है, मगर हम ये भूल रहे हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रालोद उनके साथ नहीं दिखाई दिया। अखिलेश ने तो यह तक कह दिया था कि BJP और Congress में फर्क नहीं है। क्या अखिलेश, और ये सीधा सवाल है, क्या अखिलेश यादव इस बात को लेकर असुरक्षित दिखाई दे रहे हैं कि अगर Congress मजबूत होती है तो वो उनकी कीमत पर होगी और भारतीय जनता पार्टी मजबूत होगी, या फिर Congress BJP का जो राजनीतिक शहर है उसमें जो है धावा बोलेगी?
देखिए कम से कम इन इलाकों में जहाँ से गई है, बहुत सीमित इलाकों में उत्तर प्रदेश में गई है भारत जोड़ो यात्रा, वहाँ पे कम से कम ये हुआ है कि रालोद के जो नेता हैं वो उनके साथ आए हैं।
हम्म हम्म जयंत चौधरी बेशक ना आए हो।
हम्म, और उस हाँ जयंत चौधरी ने आए, लेकिन उन्होंने ऑफिशियली और ये बोलते हुए आए कि वो रालोद के हैं और इसमें समर्थन कर रहे हैं, चाहे कैराना हो चाहे बागपत हो या पूरा ये जो बेल्ट है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो सबसे अहमियत है कि भाई मायावती ने भी एक ट्वीट कर दिया और कहा कि ठीक है हम समर्थन करते हैं, हमें बहुत अच्छा लगा, आपका लेटर मिला हमको, है ना।
हाँ हाँ
ये ये उन्होंने एक औपचारिकता निभाई मायावती जी ने। अखिलेश का जो ये बयान है यह बता रहा है कि विपक्ष की जिस तरह की एकता की बात हो रही थी, करने की गुंजाइश थी भारत जोड़ो यात्रा के तहत, और जो अखिलेश का इससे पहले की भूमिका रही है उत्तर प्रदेश के दो अहम चुनाव आजमगढ़ और रामपुर में, उससे ये लगता है कि जिस तरह का दबाव है वह सीधे सीधे Congress के साथ नहीं आ रहे, जबकि हमने ये देखा कि उत्तर प्रदेश में फारूक अब्दुल्ला आ जाते हैं मिलने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
तो वो दिखाई दे रहा है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति बहुत मुश्किल Congress के लिए होने वाली है। जो आइस ब्रेक करनी थी भारत जोड़ो यात्रा को उत्तर प्रदेश की राजनीति में, उसमें वह विफल हो रही है।
ठीक है। ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है उर्मिलेश जी कि अखिलेश यादव अपने वजूद की लड़ाई लड़ रहे हैं। वो एक समानांतर लड़ाई है भारत जोड़ो यात्रा से, इसलिए वो दूरी बनाए रखना चाहते हैं क्योंकि अगर उनका काडर यहाँ शामिल हो जाता है तो हो सकता है कि 2014 के 2024 के आते आते जो है उसका खमियाजा समाजवादी पार्टी को भुगतना पड़ सकता है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है अखिलेश यादव अपनी वजूद की लड़ाई लड़ रहे हैं, अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं जब वो इस तरह का स्टैंड अपनाते हैं।
अभिसार, Congress पार्टी उत्तर प्रदेश में तब तक मजबूत नहीं हो सकती, तब तक वो दूसरी पार्टियों का जनाधार नहीं तोड़ सकती जब तक कि उसके पास उसका बुनियादी जो बेसिक जो उसका सोशल बेस था, जिसकी वजह से Congress उत्तर प्रदेश में मजबूत थी, और वो क्या था?
हम्म।
वो था अपर कास्ट।
हम्म।
अपर कास्ट के Congress के Congress के साथ होने के कारण ही वो उत्तर प्रदेश में इतने लंबे समय तक राज करती रही।
ठीक है। ठीक है।
अपर कास्ट के होने से दलित भी पहुंचता था उसके पास, क्योंकि ओपिनियन मेकर है उत्तर प्रदेश में अपर कास्ट।
हम्म। हम्म।
और मुसलमान भी उसके साथ तभी जुड़ता था जब देखता था कि ये बहुत बड़ी ताकत है।
हम्म।
लेकिन आज की तारीख में पिछले कई वर्षों से हम देख रहे हैं कि अपर कास्ट का बड़ा हिस्सा BJP के साथ गया है, और BJP से जो थोड़ा सा नाराज अपर कास्ट का हिस्सा है वो ब्राह्मण्स का है, और जो बहुत सेक्शनल बहुत छोटा हिस्सा है, एक सेकेंड मैं कंक्लूड कर रहा हूं, तो उसमें अखिलेश यादव या जयंत चौधरी का किरदार उतना इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे हिसाब से जितना कि सोशल बेस का है।
ठीक है। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में आज की तारीख में भी Rahul Gandhi की Congress पार्टी ने अपर कास्ट में जो सोशल बेस BJP ने बनाया है उसको तोड़ नहीं सकी है।
ठीक है। नहीं, सवाल ही नहीं तोड़ सकती। मैं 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 यही मैं इस मुद्दे पर मैं इस मुद्दे पर यहीं विराम दूंगा क्योंकि हमें दो और अहम मुद्दे यहां पर कवर करने हैं और ये दूसरा मुद्दा जो है ना वो बहुत ही शर्मनाक मुद्दा है।
मुसलमान मुसलमान भी तभी जाएगा Congress के साथ।
ये ना भूलें कि Supreme Court ने फैसला सुनाया कि Haldwani के बनभूलपुरा में जो चार हजार तीन सौ पैंसठ परिवार, जिनके यानी कि करीब पचास हजार लोग, उन्हें दस तारीख को बुलडोजर चलाए जाने वाले थे उनके घर पे, उनके पक्ष में फैसला सुनाया गया कि पहले आप उनका पुनर्वास करें। मगर in the run up to that जिस तरह से शर्मनाक कवरेज गोदी मीडिया ने किया, उसकी तुलना शाहीन बाग से, यानी कि इनका पूरा प्लान समझ में आ रहा था। और फिर दिल्ली के Kanjhawala, जहां एक लड़की के शरीर को घसीटा जाता है 12 किलोमीटर तक, पुलिस पर गंभीर सवाल करने के बजाय, उस BJP नेता पर गंभीर सवाल करने के बजाय जो गाड़ी में सवार था, उस लड़की के चरित्र के बारे में न जाने क्या-क्या कहा गया, सिर्फ देश के गृह मंत्री को बचाने के लिए। क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी बताएं।
देखिए, Kanjhawala और Haldwani दोनों मामलों में देश का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसकी बहुत ही बहुत ही निकृष्टतम भूमिका थी, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन मैं अगर देखता हूं Haldwani के इशू को, तो मुझे लगता है कि Haldwani के 40-50 हजार लोगों को बेदखल करने की जो पूरी की पूरी साजिश रची गई, जिसमें निस्संदेह रेलवे का भी इस्तेमाल किया गया, वह कम्युनल उसका एक एंगल रहा है। मीडिया ने इसको एक्सपोज नहीं किया, बल्कि मीडिया ने स्वयं कहना शुरू किया कि ये जो विरोध किया जा रहा है कुछ लोग कर रहे हैं और ये ऐसे समुदाय के लोग हैं जो नाहक BJP को परेशान करते हैं। BJP का जो कम्युनल एंगल था, जो सरकार का, उसको बिल्कुल उन्होंने ढकने की कोशिश की।
भाषा, आप बताइए क्या है इस मुद्दे का पंच?
इस घटना ने एक बार फिर अभिसार ये साबित किया कि हमारा जो मीडिया है वह किस तरह से सरकार या सरकार में बैठे लोग या उनकी राजनीति से जुड़े लोगों को बचाने के लिए भोपू बन के ट्रोल आर्मी से आगे बढ़कर काम करता है। और इसमें मेरा फोकस और सबसे ज़्यादा शर्म की बात जो दिल्ली, देश की राजधानी दिल्ली में जो घटना हुई, उसमें जिस तरह का कवरेज हुआ, जिस तरह से भाजपा के नेता मनोज मित्तल को बचाने के लिए पूरी की पूरी मीडिया शर्मनाक ढंग से उतरी और जो विक्टिम है उसका चरित्र हनन करने लगी। मुझे लगता है इससे एक बार दोबारा साबित होता है कि ये सारा का सारा खेल महिला विरोधी एंगल से अकलियत के विरोध में खड़ा किया गया है। अभिसार, आपका क्या है पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच है एक डर, एक सिहरन। कल्पना कीजिए कि अगर आज 2012-13 की जो निर्भया वाली वारदात है वो आज हुई होती तो क्या होता। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि बलात्कारियों के पक्ष में BJP के कई सहयोगी संस्थाएँ जो हैं वो मैदान में उतर कर आ जाती। निर्भया रात को 12-1 बजे अपने बॉयफ्रेंड के साथ क्या कर रही थी, उसके चरित्र का हनन किया जाता और न जाने क्या-क्या किया जाता। यह इस मुद्दे पर मेरा पंच। और मैं ऐसा भाषा इसलिए कह रहा हूँ कि देखिए, एक वो रहस्यमय किरदार उनकी सहेली निधि सामने आती हैं जो ये बयान देती हैं कि उन्होंने शराब पी रखी थी। अच्छा, निधि से पहले भी होटल के लोगों के मुँह से ये बुलवाना कि साहब उसने शराब पी रखी थी, रूम बुक कर रखा था, यानी कि एक पूरा खाखा खींचा जा रहा था उसके चरित्र का हनन करने के लिए। मानो अगर लड़की ने शराब पी लिया तो बहुत बड़ा गुनाह कर दिया, और ये जो लड़के शराब पीते हैं, तड़ी में रहते हैं, वो कोई गुनाह नहीं है।
नहीं
अरे कम से कम, कम से कम भाषा, अगर उसने शराब भी पी रखी थी तो क्या अपने स्कूटर के नीचे उसने किसी को रौंदा?
नहीं, मेरा कहना है कि जो शराब पीते हुए लड़की दिखाई दे रही थी मीडिया को, उनको गाड़ी में बैठे जो लफंगे और गुंडे थे वे दिखाई नहीं दे रहे थे। वे खुद जो कह रहे हैं कि हम इतना तेज म्यूजिक बजा रहे थे, जो खुद कह रहे हैं कि हमने शराब पी रखी थी, ये सारी चीजें पहले दिन आई हैं। लेकिन जैसे ही अभिसार आप देखिए कि मनोज मित्तल का नाम आता है, जो भाजपा के नेता हैं, जिनके बैनर पोस्टर सब मीडिया के सामने उपलब्ध हैं, तुरंत स्टोरी में ट्विस्ट आ जाता है और एक ही ढंग से ये लड़की नहीं, कितना सोचिए, कितना नहीं सोचिए कितना ए,
भाषा सोचिए, अगर मनोज मित्तल कांग्रेसी, नहीं नहीं मेरे सवाल का जवाब दें कि मनोज मित्तल अगर कांग्रेसी होते तब क्या होता?
हाँ, या मनोज मित्तल की जगह कोई मुसलमान होता तब क्या होता?
अरे बाप रे, सोचिए।
तब तो आफ्ताब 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 होता रहता। मेरा ये कहना है कि ये देखिए कितनी शर्मनाक बात है कि पूरा का पूरा टूल किट मीडिया के पास पहुँचता है और कुछ ही घंटों के भीतर सारी कहानी में दूसरा ट्विस्ट। जिस लड़की की आप बात कर रहे हैं वो तो इस बात की दोषी है कि उसकी सहयोगी उसकी आँखों के आगे रौंदी जाती है और वो भाग जाती है, चुपचाप जाके सो जाती है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे आपकी जब वो अपनी जान बचाने के लिए ये सारा खेल खेल रही है। और दूसरा सबसे घिनौना काम जो मीडिया ने किया, वहाँ पर यह बताने की कोशिश की कि किसी भी लड़की को, किसी भी महिला को ना शराब पीनी चाहिए, ना रात में बाहर आना चाहिए, यानी कि पूरा का पूरा जो एक ब्राह्मणिकल मनुवादी सोच है, महिलाओं के खिलाफ सोच, वह मीडिया सुबह से शाम तक हम तमाम कामकाजी महिलाओं के खिलाफ एक दूसरे ढंग का दुष्प्रचार इस मीडिया में हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और शर्म की बात है अभिसार, मीडिया में काम करने वाली महिला पत्रकारें ये कर रही हैं, वो बता रही हैं, वो चरित्र हनन करने में उतरी हुई हैं।
बिल्कुल। हम्म।
मुझे तो ये सोच के दया आती है।
नहीं नहीं, वो वो जो जो एंकर्स हैं उनकी एक और खासियत है ना, वो सभी पापा की परियाँ हैं। अब पापा की परियाँ पापा की सरकार के बारे में थोड़ा ना कुछ कह सकती है। मगर मैं एक और चीज में आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या यह सीधे तौर पर ना कहा जाए कि मैं बार बार देख रहा हूँ ये मीडिया पूरी कोशिश जो है एक कवच बना लेता है देश के गृह मंत्री के आसपास। ये ना भूलें कि कश्मीर में जब हिंदू मारा जाता है तो आप जेएनयू पर हमला करते हैं, डिबेट्स करते हैं। अरे भाई, अगर कश्मीर का हिंदू मारा जा रहा है, पलायन हो रहा है, तो BJP की सरकार के अंतर्गत हो रहा है ना। धारा 370 आपने हटा दिया, नोटबंदी आपने कर दी, तो यहाँ पर रामराज्य आ जाना चाहिए था, मगर बावजूद इसके तमाम चीजें हो रही हैं। और इसमें भी मैं नहीं भूला हूँ, जी न्यूज का एक शो चला था कि दरिंदो तुम्हारी खैर नहीं, आ गए अमित शाह। सारी कोशिश देश के गृह मंत्री को बचाने की।
भाई अभी दावा किया गया, जब Supreme Court का फैसला आया तो कहा गया कि नोटबंदी का एक फ़ायदा था कि आतंकवाद खत्म हो गया, लेकिन जिस दिन ये छपा अखबारों में और जिस दिन टेलीविजन में दिखाया गया कि नोटबंदी से
हम्म हम्म
उसी दिन जम्मू में हुआ, हम्म,
आतंकवाद ना आतंकवाद खत्म हुआ, उस दिन राजौरी में क्या हो गया,
राजौरी में हुआ,
हम्म बिल्कुल, कुछ नहीं।
वो दोनों खबरें अगल बगल थी, लेकिन कोई डिबेट नहीं उस पर। तो आपने बिल्कुल सही फरमाया और मैं समझता हूँ कि ये दोनों जो इश्यूज हैं, Kanjhawala और Haldwani, ये दोनों अलग अलग हैं, लेकिन दोनों का कनेक्ट भी है।
हम्म
कनेक्ट यह है कि मीडिया और पुलिस दोनों, यानी सिक्योरिटी जो ऑर्गेनाइजेशन, सिक्योरिटी एजेंसी जो हैं और जो मीडिया है, दोनों ने बहुत ही डर्टी रोल प्ले किया और उनका एकमात्र मकसद था कि स्टेट को बचाना, जो सरकार है उसको बचाना।
हम्म हम्म
अब जैसे उदाहरण के तौर पे जिस लड़की की बात आप कर रहे हैं, मतलब जघन्यतम चेहरा लेकर वो उभरी है इस पूरे के पूरे Kanjhawala एपिसोड में।
हम्म
अब बताइए, इतनी मासूमियत के साथ वो कह रही है कि वो मेरी दोस्त है, उसकी माँ कह रही है कि ऐसी, हाँ, और उसकी माँ कह रही है अंजलि की कि ऐसी ऐसे किसी नाम की लड़की को मैं नहीं जानती जो उसकी दोस्त रही हो मेरी बेटी की।
हम्म आप निधि की बात कर रहे हैं। हम्म हम्म
अब माँ से अधिक कौन जानेगा अपनी लड़की के दोस्तों के बारे में?
हम्म हम्म
हम भी किसी बेटी के बाप हैं भाई, हम तो जानते हैं कि हम जाने न जाने मेरी बीबी जरूर जानेगी कि मेरी बेटी की दोस्त कौन कौन है, लेकिन उसको मालूम नहीं उसकी माँ को, और कहा जा रहा है कि दोस्त थी, और दोस्त थी तो भाग कैसे गई भाई?
हम्म हम्म हम्म
जो भाषा ने सवाल उठाया, एक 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 लड़की तुम्हारे साथ जीती जागती हुई लाश बन जाती है और आप जाकर सो जाते हो, सो कैसे जाते हो भाई?
हम्म हम्म बिल्कुल।
ये आश्चर्यजनक है, नींद कैसे आती है? और मुझे लगता है कि जिस तरह उसको प्लांट किया गया, मैं नहीं जानता कि क्या हुआ कैसे हुआ।
मैं नहीं, मैं ऐसे बता दूँ आपको, आपने जो कहा ना प्लांट किया गया, मेरे सोर्सेस बता रहे हैं कि निधि से इंटरव्यू दिल्ली पुलिस ने करवाया तमाम चैनल्स का,
हाँ। हाँ।
तमाम चैनल्स का।
तमाम चैनल्स का इंटरव्यू दिल्ली पुलिस ने निधि से करवाया है।
दिल्ली पुलिस थी उस इंटरव्यू के पीछे की ताकत, और वो इंटरव्यू, वो इंटरव्यू क्या असर डाल रहा था फिर हमने देखा,
सनसनीखेज।
और आप देखिए ना, तुरंत BJP का जो नेता जिसके ऊपर सवाल उठाए जा रहे थे वो सीन से गायब हो गया।
गायब हो गया बिल्कुल।
कहीं कोई डिस्कशन नहीं कि कौन है ये मनोज मित्तल, कौन क्या कर रहा था, कैसे लोग थे, तमाम चीजें गायब। अब सिर्फ निधि और वह लड़की है।
हम्म। अच्छा, अब मैं Kanjhawala की तरफ से रुख करता हूँ, Haldwani की तरफ। Haldwani एक इंसानियत का मामला था कि 50 सालों से परिवार वहाँ बसे हुए हैं। 10 तारीख को वहाँ बुलडोजर चलाया जाना था। Supreme Court ने उनके पक्ष में फैसला सुनाया। पक्के मकान, पक्के स्कूल, जमीन के कागजात, लोग बिल्स पे कर रहे थे, बावजूद इसके उनके वजूद को नकार दिया गया। और मीडिया का शर्मनाक किरदार, उर्मिलेश जी, शाहीन बाग पहले से ही उसकी जमीन तैयार की जाने लगी, टुकड़े टुकड़े गैंग, तुम्हारे अंदर की इंसानियत खत्म हो गई। एक बुजुर्ग औरत, एक छोटी सी बच्ची जो बिलख रही है, रो रही है कि मैं कहां स्कूल जाऊंगी।
और अभिसार, मुझे मुझे जो दिक्कत
भाई मैं तो ये कहता हूँ कि
हाँ, हाँ, हम्म,
लगती है, एक मिनट खाली मैं बोल दूँ, मुझे जो सबसे बड़ी दिक्कत लगती है, अरे कमबख्त, शाहीन बाग एक लेजिटिमेट आंदोलन था जो कि देश की राजधानी से निकला और 20 राज्यों में फैला, जिसने बहुत बुनियादी सवाल, उसको आप एक निगेटिव टर्म के तौर पे, मतलब आप सवाल है कि जहां आप मुस्लिम औरतों को देखेंगे आंदोलन करते हुए, वहां आप उसको निगेटिव टर्म इस्तेमाल करेंगे, वहां पे आप उनकी बुनियादी हकों के लिए बात करने के बजाय, मुझे लग रहा था कि अब क्या ये चलाते कि शाहीन बाग का Supreme Court पे कब्जा हो गया।
हम्म, हाँ, हर बार, बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल, हम्म, हम्म,
और देखिए बेसिक का जो प्रश्न Haldwani का है, Haldwani की लड़ाई को आगे ले जाने वाले जो लोग थे वो मुस्लिम नहीं बल्कि हिंदू थे।
हम्म,
हिंदू परिवारों में जन्मे लोग हैं, पीसी तिवारी जैसे लोग, उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी के पुराने नेता, जो वहाँ पर आंदोलन, जहाँ भी आंदोलन होता है पीसी तिवारी जैसे लोग वहाँ पहुँच जाते हैं।
हम्म, हम्म,
और भी बहुत सारे लोग हैं, मैं एक नाम ले लिया क्योंकि उनका नाम आया था अखबारों में। ऐसे अनेक लोग तब से वो लड़ाई लड़ रहे हैं, आज की वो लड़ाई नहीं है।
हम्म,
उसमें जो मुस्लिम कम्युनिटी के लड़के हैं, लड़कियां हैं, वो सब भाग ले रहे हैं। आप उसको केवल इश्यू बना रहे हैं मुसलमान का, क्या वे नागरिक नहीं है इस देश के?
हम्म,
तीन तीन जनरेशन से वे लोग हैं। आप मजहबी इशू बना रहे हैं। वो टंकी जो नगर निगम की लगी है, क्या वो मजहब की है?
हम्म, हम्म,
क्या वो कॉलेज जो है, जो सरकारी स्कूल, उनका कोई मजहब है?
सरकारी स्कूल, सर स्कूल है।
सबको डिमोलिश किया जाना था, सबको डिमोलिश किया जाना था। तो सरकार जो बनाती है, निर्माण करती है, उसको स्वयं डिमोलिश कर रही है, क्योंकि कुछ लोगों को हटाना है, कुछ लोगों को हटाना
दिल आप जा, बिल्कुल नहीं, नहीं, आप जानते, बिल्कुल आप जानते हैं,
और पहली
है।
नहीं नहीं,
जनवरी को पहली जनवरी के दिन आप ये करते हैं, मतलब
हाँ,
बिल्कुल, हम्म,
2023 की शुरुआत उस पूरे पचास हजार लोगों के लिए।
सात दिन में Supreme Court के जस्टिस जो हैं उनको भी कहना पड़ा कि सात दिन में इस जाड़े की रात में कैसे आप लोगों को हटाएंगे। ये ये जजों ने कहा।
पचास साल का वजूद, साठ साल का वजूद, पिछले दो साल पहले दिया गया एक हाईकोर्ट का फैसला उस वजूद को नकार सकता है। आप जानते हैं मेरा दिल रोता है वो देखकर, मैं खासकर मीडिया को जिस तरह से Haldwani की जनता पर निशाना साधा गया, आप, आप डीमनाइज कर रहे हैं लोगों को, आप उन्हें राक्षस के तौर पर पेश कर रहे हैं।
आप जो कर रहे हैं ना, उन्हें आपको आने वाला वक्त कभी माफ नहीं करने वाला है।
अब तो ये कहूँगा मैं कि जोशी मठ में कल्पना कीजिए अगर मुस्लिम आबादी होती तो लोग कहते इनको खत्म हो जाने दो।
हाँ। हाँ।
खत्म हो जाने दो।
हाँ।
कितनी नृशंसता है ये, कितनी क्रूरता है कि आप मनुष्य नहीं देख रहे हैं, आप देख रहे हैं धर्म।
बिल्कुल।
कभी आप जाति देखते हैं, कभी आप धर्म देखते हैं, मनुष्यता के खिलाफ एकदम खड़े हो गए हैं, सारा का सारा सत्ता और मीडिया, ये क्या मतलब है
बिल्कुल। मैं मैं
और मुस्लिम औरतों
इसका?
आपको याद दिलाना चाहूँगा, हाँ,
में अभी तक मुस्लिम मर, अभी तक मुस्लिम मर्दों से उनको दिक्कत थी, अब मुस्लिम औरतों से भी दिक्कत होने लगी, जिनके लिए नहीं अभिसार, जिनके जिनके लिए दिल अभी तक प्रधानमंत्री Narendra Modi का बहुत द्रवित होता था भाई, हम नहीं भूले हैं।
बच्चों से भाषा, बच्चों से दिक्कत, क्योंकि हम्म हम्म
तीन तलाक वाले पर कानून लाते समय मोदी जी के आँसू तकरीबन आके नम थी कि वो बता रहे थे कि उनके लिए कितना दर्द है मुस्लिम औरतों के लिए।
हम्म
तो जब मुस्लिम औरतें सड़क पर उतरती हैं तब उनका जो गोदी मीडिया है वो उस दर्द को नहीं दिखा पाता है।
मैं आपको बतलाना चाहूँगा, भाषा शायद आपने ही जिक्र किया था कि मीडिया और ट्रोल्स की भाषा में कोई फर्क नहीं था। Twitter पर मैं एक क्लिप देखता हूँ जहाँ एक पत्रकार यह कहता है कि अखिलेश यादव, ओवैसी अपने घर में क्यों नहीं जगह दे देते इन लोगों को? मतलब ये कोई कोई ये कहने वाली बात है या हाँ, नागरिकता बोध नहीं है।
नागरिकता बोध नहीं है, नागरिकता बोध नहीं है इनमें।
अरे भाई, आपके अपने सिटीजन्स हैं ये, क्या बात करते हो आप इस तरह की बातें करके?
देखो अभिसार, हमको ये लगता है कि मीडिया भी जैसे आ, आ, जैसे ट्रोल आर्मी आप लोग कहते हैं ना, ट्रोल आर्मी से भी कई गुजरी स्थिति है।
हाँ।
ट्रोल आर्मी ट्रोल आर्मी तो इनकी जो है हायर्ड हायर्ड लोग हैं।
हम्म।
ये ये लोग जो संस्थानों में काम कर रहे हैं, लेकिन अज्ञानता इतनी है और इतनी क्रूरता अंदर इनके है, न जाने कहाँ ये छिपा रखे थे।
ठीक है। हम्म। हम्म।
क्योंकि हमने पहले भी देखा है जब इस देश में शासन <clears throat> दूसरी पार्टियों का था, ये लिबरल फेस लेकर आते थे, आज वो इतनी क्रूरता के साथ पेश आ रहे हैं।
हम्म।
तो इसका क्या मतलब?
हम्म।
इसका मतलब
ठीक है,
और दरअसल ये देश को बांटने का काम कर रहे हैं, मुझे
एग्जैक्टली
चलिए चलिए, अब मैं अब मैं अब मैं अपने तीसरे मुद्दे का रुख करूँगा, नोटबंदी और नफरती बयान।
लगता है ये देश को बांटने का काम है।
इन दोनों मुद्दों पर Supreme Court ने जो है वो मोदी सरकार को छूट दे दी है। मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि नोटबंदी के मुद्दे पर Supreme Court ने क्या कहा, क्योंकि परिणाम का तो जिक्र ही नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा कि अदालत ने कहा इस सवाल पर नहीं जाना चाहती जिस उद्देश्य से नोटबंदी की गई वो पूरा हुआ या नहीं, इसके परिणाम स्वरूप बड़े प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ हुए या नहीं। परिणाम की बात क्यों ना की जाए मिलॉर्ड्स, नंबर एक। नंबर दो, नफरती भाषणों पर Supreme Court का फैसला आया कि अगर कोई मंत्री कोई नफरती बयान देता है तो वो सरकार की नीति नहीं समझी जा सकती। क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश जी आप बताएँ संक्षिप्त में।
देखिए, नोटबंदी और नफरती बयानों पर दोनों पर जो Supreme Court कोर्ट का फैसला आया है, और जाहिर है मैं मेजॉरिटी वर्डिक्ट की बात कर रहा हूँ, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं कम से कम मानता हूँ कि मैं किसी भी जज, माननीय जस्टिस की नीयत पर सवाल नहीं उठाता एक जर्नलिस्ट होने के नाते, लेकिन मेरा मेरा सवाल है कि क्या इसमें संवैधानिकता है, क्या संवैधानिकता का पालन हुआ है, और नफरती बयान पर क्या आर्टिकल 75 का ये निगेशन नहीं है, उसको निगेट नहीं किया गया है, नज़रअंदाज नहीं किया गया है? ये मेरा बेसिक सवाल है।
भाषा, आप बताएँ क्या है इस खबर का पंच?
मुझे तो बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि Supreme Court लगातार एक के बाद एक यह बताता जा रहा है कि कोई भी फैसला जो सरकार को चुनौती देने वाला हो, जो सरकार की इच्छा या सरकार के फैसलों पर जजमेंट की मांग करता हो, वहां Supreme Court सरकार के विरोध में कोई फैसला देने का दमखम नहीं दिखा रहा, चाहे मामला राफेल का हो, अयोध्या का हो, नोटबंदी का हो। और इससे जो निराशा लोकतंत्र में आ रही है वह बहुत खतरनाक है। अभिसार, क्या है आपका पंच?
एक ऐसे दौर में जब सरकार आम इंसान के अधिकारों को रौंद रही हो, Supreme Court आम इंसान की आखिरी उम्मीद है। हम Supreme Court से उम्मीद करते हैं कि संवेदनशील मुद्दों पर वह स्वतः कार्रवाई करे, सुओमोटो एक्शन लेकर करे। मगर जब इस तरह के फैसले आते हैं तो आपके जहन में एक शक पैदा होता है। मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं नफरती भाषणों को लेकर। जब प्रधानमंत्री Narendra Modi चुनाव के मंच से कहते हैं कि आतंकवाद का समर्थन Congress इसलिए करती है क्योंकि कहीं एक समुदाय विशेष उससे नाराज ना हो जाए, आप साफ तौर पर एक पूरे समुदाय को आतंक से जोड़ रहे हैं। फिर योगी आदित्यनाथ जो कि मुख्यमंत्री हैं, वो कहते हैं चुनाव है अस्सी फीसदी बनाम बीस फीसदी। आप मुझे बताइए, एक मुख्यमंत्री है और एक प्रधानमंत्री है, और फिर Supreme Court का आदेश आता है कि मंत्री जो कहे वो सरकार की नीति नहीं हो सकती। नीतियों में वो दिखाई दे रहा है छोटी छोटी चीजों में। दो दो ढाई ढाई साल से जो लोग जेल में पड़े हुए हैं सरकार से सवाल करने को लेकर, क्या वो प्रूफ नहीं इस बात का उर्मिलेश जी?
देखिए, जो ये मेजॉरिटी वर्डिक्ट इस मसले पर जो आई है वो संविधान के अनुच्छेद 75 और भारत के संविधान के तहत जो शपथ ग्रहण की प्रक्रिया होती है मंत्रियों की, उन दोनों के खिलाफ है मेरे हिसाब से।
कैसे बताएं?
मैं वही बताने बताना चाहता हूँ। देखिए, 75 में जो कैबिनेट होती है, जो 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 सरकार होती है, जो आ, जितने उच्च पदाधिकारी होते हैं, उनकी जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको इस्टेब्लिश किया गया है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म
तो नीतिगत मसलों पर सरकार के जो भी फैसला होता है, जो आपको नीतिगत स्तर पर आप स्थापित करते हैं, उसी के सुर में आपको बोलना है, वही चीज आपको रिपीट करनी है, आपको उससे उलट बात नहीं कहनी है, कम से कम उलट तो बिल्कुल ही नहीं कहनी है।
बिल्कुल।
उदाहरण के तौर पे अगर भारत गुट निरपेक्षता को आगे बढ़ाने वाला देश है, गुट निरपेक्षता को, तो गुट निरपेक्षता के पक्ष में ही जानी चाहिए किसी मंत्री की आवाज।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा नहीं हो सकता कि वो कहे कि नहीं भारत अमेरिका के साथ है या भारत रूस के साथ है।
ठीक है।
पहली बात, एक सेकेंड।
हम्म ठीक है।
दूसरी बात कि जो शपथ व्यक्ति लेता है उस शपथ में वो क्या कहता है कि संविधान के प्रति आस्था का प्रश्न उसमें आता है।
हम्म। हम्म।
अब सवाल इस बात का है कि एक मंत्री की अभिव्यक्ति की आज़ादी केवल इस बात पर है अभिसार कि आपको शर्ट लाल पसंद है या पीली पसंद है, ये आपकी निजी आज़ादी है।
हम्म।
अमर सेन की किताब आपको पसंद है या नरेंद्र कोहली की पसंद है, ये आपकी निजी राय है।
हम्म।
ये निजी राय है, इस पर मंत्री अलग अलग व्यू रखें, कोई बात नहीं। अमरूद खाएँगे कि गुलाब जामुन खाएँगे, ये आपका
ये आम कैसे खाएँगे?
आम काट के, आम काट के खाएँगे, चूस के।
चूस के खाएँगे, कैसे खाएँगे, लेकिन आप जो संवैधानिक प्रश्न है,
ये आम कैसे खाएँगे?
ठीक है।
जो गवर्नमेंट के गवर्नेंस से जुड़े नीतिगत सवाल हैं, उस पर आप उल्टी बात नहीं कर सकते।
हम्म।
जैसे आप मुसलमान और हिंदू,
मैं मैं एक मिसाल देना चाहता, ठीक है ठीक है, नहीं देखिए वक्त बीता जा रहा है, मैं एक मिसाल देना चाहता हूँ। अनुराग ठाकुर चुनावों से ठीक पहले देश के गद्दारों को गोली मारो वाले नारे देते हैं, उस व्यक्ति को आप मंत्री बना देते हैं।
एग्जैक्ट,
उस व्यक्ति के बयान का असर जमीन पर हम देखते हैं जब दो युवा गोलीबारी शुरू कर देते हैं। देश के गृह मंत्री अमित शाह कहते हैं बाबरपुर में बटन दबाइए, शाहीन बाग को करंट लगेगा, और भाजपा का एक प्रवक्ता कसाब वाले, तो ये तमाम मंत्री जो ये बयान दे रहे हैं, इन्हें सम्मानित किया जा
करंट लगेगा। कसाब वाली बात। जी।
एक
रहा है।
देखिए एक चीज़
सेकेंड, एक सेकेंड, एक
हाँ
एक, एक,
सेकेंड, एक लाइन का मैं एक कमेंट करूँगा आपके सवाल पर।
हाँ। हम्म
एक बहुत मुखर कांग्रेसी सांसद थे के के तिवारी साहब, बहुत मुखर थे अपने जमाने में, बहुत तेज तरार।
हम्म हम्म
उन्होंने राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह के विरुद्ध एक ओछा बयान दिया और इन तमाम बयानों का जो जिक्र कर रहे हैं इतना घटिया नहीं था, ओछा लेकिन था।
हम्म हम्म हम्म
उस पर राजीव गांधी ने उनको तलब किया और उनको पद से हटा दिया, पद से हटा दिया था क्योंकि वो मंत्री थे।
हम्म हम्म ठीक है, हाँ।
अब आप सोचिए, वो भी एक ट्रेडिशन है।
देखिए अभी साहब मुझे लगता है कि अभी जो हम चर्चा कर रहे हैं Supreme Court की तो Supreme Court ने नोटबंदी पे जो कहा और उसमें जो एक माइनॉरिटी जजमेंट आया जिसकी बहुत तारीफ़ है जिसके जिसमें मूल भावना तमाम 58 पिटिशनर्स की गई याचिकाकर्ताओं की गई मुझे लगता है कि इस समय लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा यह है न्याय मिलेगा तो कहाँ से मिलेगा?
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि न्याय का जो आप कह रहे हैं कि आखिरी रिजॉर्ट है Supreme Court और Supreme Court में जैसे ही कोई मामला इस सरकार को चुनौती देने वाला या यूँ कहिए कि उसके सवाल पे जो डिसीज़न किया उस पे एक सवाल उठाने वाला नोटबंदी वाला आप देखिए सारे देश ने देखा आरबीआई ने देखा उसने कहा कि पहले की तुलना में आज करेंसी फ्लो ज़्यादा है आतंकवाद की घटना में कहीं से कटौती नहीं हुई पूरा का पूरा धन वापस आ गया।
हम्म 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 हम्म
ये सब चीज़ें दरकिनार करके अगर मुहर लगाई जा रही है नफरत वाले मामले में अगर मुहर लगाई जा रही है उसका असर ये होगा आने वाले दिनों में इस तरह के नफरती बयान सरकारी अमले से मंत्रियों के मुँह से हमें ज़्यादा सुनने को मिलेंगे और देश को विभाजित करने की तारीख बहुत है।
हाँ और एक एक त्वरित प्रतिक्रिया, क्योंकि वक्त खत्म हो रहा है, त्वरित प्रतिक्रिया भारतीय जनता पार्टी को फायदा यह है कि अब वो ये दोनों जजमेंट्स को लेकर जनता के सामने ले जाएगी कि देखो नोटबंदी में हमारी जीत हुई है और जनता भी इतनी ब्रेन वॉश्ड है कि वो भूल जाएगी कि भैया छोटे छोटे व्यापारी बर्बाद हो गए, आज भी बर्बाद हैं, आतंकवाद खत्म नहीं हुआ है, हिंदू पहली बार पलायन कर रहे हैं 1990 के बाद कश्मीर में, ये तमाम हकीकतें हैं, मगर पूरे प्रचार तंत्र ने इस तरह से ब्रेन वॉश किया गया है कि इन तीन चीजों को भुला दिया जाएगा।
निश्चित रूप से अभिसार, और ये हमेशा एक करते हैं, अगर एक बयान आता है Supreme Court से कोई भी है इनके पक्ष में तो उसको वो बताते हैं जैसे कि ये बिल्कुल ध्रुव सत्य है और यही सत्य है, इसके
ठीक है,
और अभिसार करते नहीं हैं, यह कर रहे हैं, करना शुरू हो गया है।
अलावा कुछ भी नहीं है।
ठीक है, मेरे पास मेरे पास वक्त इतना ही है भाषा और उर्मिलेश जी, तो इंडिया की बात में आज बस इतना ही।
वे लगातार इसको प्रचार के तौर पे कह रहे हैं।
ये कार्यक्रम मैं आपसे ये अपील करूंगा कि कम से कम अपने पांच दोस्तों को व्हाट्सएप या एसएमएस के जरिए फॉरवर्ड करें। अभिसार शर्मा, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए अनुमति। नमस्कार।